चलिए तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं किसकी? GRAPHICAL REPRESENTATION OF MOTION. GRAPHICAL REPRESENTATION OF MOTION. तो GRAPHICAL REPRESENTATION क्या होता है? अभी तक हमने MOTION पढ़ लिया। MOTION में कौन कौन सा पढ़ा था हमने? यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म पढ़ा। यूनिफॉर्म, नॉन यूनिफॉर्म MOTION के बाद हमने क्या पढ़ा? उसमें वेलोसिटी पढ़ी, एक्सेलरेशन पढ़ा, ठीक है। उसके बाद अब हम उन्हीं चीज़ों को ग्राफ के रूप में पढ़ने वाले हैं कि उन चीज़ों को हम ग्राफ में कैसे शो करेंगे। ओके, सो GRAPHICAL REPRESENTATION में हम सबसे पहले देख लेते हैं कि हमें पढ़ना क्या-क्या है। तो हमें सबसे पहले पढ़ना है डिस्टेंस टाइम ग्राफ। क्या पढ़ना है? Distance time graph. Okay, distance time graph के बाद हम आते हैं नेक्स्ट, हमें पढ़ना है velocity time graph. Next second हमें क्या पढ़ना है? Velocity, velocity time graph. Velocity time graph पढ़ना है। अब वेलोसिटी टाइम ग्राफ के अंदर हम देखें तो वेलोसिटी, आप जब कोई भी बाइक चला रहे हो तो या तो सिंगल वेलोसिटी पे चला रहे हो तो चेंज ही नहीं होगी। अब वेलोसिटी चेंज नहीं होगी, इसका मतलब क्या है? जो हमारा ग्राफ बनेगा वो यूनिफॉर्म होगा कि नहीं होगा? तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ को हम थोड़ा सा डिवाइड करें तो फर्स्ट हमारा जो होगा उसमें क्या आएगा? For uniform MOTION, for uniform MOTION. Okay, next अब हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा क्या है? यूनिफॉर्म MOTION हो गया। अब यूनिफॉर्म MOTION के बाद हम बात करें तो क्या होगा? नॉन यूनिफॉर्म होगा। अब नॉन यूनिफॉर्म का मतलब क्या? आपको यदि याद हो तो हमने वेलोसिटी के बाद एक्सेलरेशन पढ़ा था, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? तो एक्सेलरेशन में क्या हो रहा था हमारा? जो वेलोसिटी थी, वेलोसिटी चेंज हो रही थी कि नहीं हो रही थी ना? तो अब जब वेलोसिटी चेंज हो रही थी तो जब वेलोसिटी बढ़ रही है, हम कंटिन्यूस क्या कर रहे हैं? स्पीड को बढ़ाए जा रहे हैं, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पचास साठ सत्तर, ऐसे हमारी स्पीड बढ़ती ही जा रही है, हम बढ़ाते ही जा रहे हैं। तो वो क्या हो जाएगा? यूनि, अ, मतलब जो क्या बोलेंगे हम, अनयूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? अनयूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा कि नहीं होगा? अनयूनिफॉर्म या नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, क्लियर है? तो नेक्स्ट हमारा आ जाएगा क्या? वेलोसिटी के अंदर एक्सेलरेशन, ठीक है।
यूनिफॉर्म मोशन, उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या हो गया? नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी के अंदर एक क्या आ जाएगा हमारा? नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी आएगी कि नहीं? वेलोसिटी मतलब क्या? एक्सेलरेशन होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्या? यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की। सबसे पहले किसकी बात करेंगे हम? यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। तो यूनिफॉर्म मोशन में हमारी जो वेलोसिटी है या तो कांस्टेंट बनी हुई है, कांस्टेंट बनी हुई इसका मतलब क्या है कि हम 50 पर चला रहे थे, 50 किलोमीटर पर आवर पे चला रहे थे, तो इतनी ही स्पीड हमारी बाइक की बने हुए हम चेंज नहीं कर रहे हैं। अब हमने क्या किया, जीरो से स्टार्ट किया, कंटिन्यू बढ़ाते गए, ये हर एक सेकंड में स्पीड बढ़ रही है हमारी, तो क्या होगा, ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा। क्या होगा? Uniform, uniform acceleration. Uniform acceleration क्या होगा? तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब है कि कंटिन्यू या तो हम बढ़ाए जा रहे हैं या कंटिन्यू घटाए जा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल कभी याद करो कि हम बाइक की स्पीड क्या कर रहे हैं, इसमें दो कंडीशन बना सकते हैं हम क्या, या तो हम स्पीड जो है बाइक की स्पीड बोलें या वेलोसिटी बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे, वेलोसिटी। बाइक की जो वेलोसिटी हम कंटिन्यू बढ़ाए जा रहे हैं, हर एक सेकंड में एक किलोमीटर पर आवर की स्पीड हम बढ़ा रहे हैं, ठीक है, हर एक सेकंड में मतलब एक मीटर पर सेकंड के यदि हिसाब से चल रहे हैं तो हर एक सेकंड में स्पीड उसकी बढ़ाते जा रहे हैं। सेकंड कंडीशन क्या है, या तो वेलोसिटी हम क्या कर दें, घटा दें, तो हर एक सेकंड में वेलोसिटी घटेगी। इसको हम आगे पढ़ेंगे, अभी जस्ट थोड़ा सा देख लेते हैं। नेक्स्ट इसके बाद हम देखें तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, क्या, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। हम जो बाइक चलाते हैं डेली रूटीन में, जिसको भी बाइक चलाना आता है, तो जब भी हम बाइक चलाते हैं तो हमारा हमेशा बाइक इसी पे चलती है। किस पे? नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन पे चलती है। अब कैसे चलती है, अब हम इसको देखेंगे, इनका ग्राफ देखेंगे कि इनका ग्राफ कैसे बनाना है। यही दो टाइप के हैं हमें जिसको पढ़ना है। एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ हो गया, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में हमारा क्या आ गया, यूनिफॉर्म मोशन आ जाएगा, जिसमें कि वेलोसिटी हमारी क्या हो रही है, चेंज हो रही है। यदि वेलोसिटी चेंज होगी इसका मतलब एक्सेलरेशन आ जाएगा वहां पर, इसीलिए हमने एक्सेलरेशन को अलग से डिवाइड नहीं किया है। क्लियर है? नेक्स्ट अब हम बात करते हैं किसकी, डिस्टेंस टाइम ग्राफ की।
चलो तो फ़र्स्ट हमारा जो ग्राफ है वो क्या है? डिस्टेंस टाइम ग्राफ। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो अब हम देखने वाले हैं, इसमें हम अब एक चीज सोचो कि आप कहीं पर जा रहे हो, ठीक है, क्या बोला, आप कहीं पर जा रहे हो और यदि जाते समय आपको समय लगेगा कि नहीं जाने में, एक जगह से जब दूसरी जगह जाओगे तो टाइम लगेगा ही लगेगा। तो अब इस चीज पे हमें फोकस करना है कि टाइम कहाँ और कैसे लग रहा है, ठीक है। चलो तो अब हम देखने वाले हैं क्या, ग्राफ। तो ग्राफ हमें सबसे पहले बनाना क्या कैसे है, तो हम ये ऊपर वाला जो एक्सिस होगा जिसे हम वाई एक्सिस बोलते हैं, यहाँ पर हम लेने वाले हैं क्या, डिस्टेंस, ठीक है। यहाँ हम क्या लेने वाले हैं, डिस्टेंस, और यहाँ लेने वाले हैं टाइम। ऊपर वाली एक्सिस पे आपको लेना है डिस्टेंस और यहाँ लिखना है टाइम। लिख दिया, अब यहाँ लिख दो ज़ीरो। अब जब आप लेफ्ट से राइट की ओर जाओगे, कहाँ से, लेफ्ट से राइट की ओर जब आप जाओगे तो आपको क्या करना है, इस साइड, लेफ्ट से राइट, कहाँ, जब भी आप लेफ्ट से राइट की ओर इस साइड जाओगे तो आपको टाइम लिखना है, और यहाँ से नीचे से जब ऊपर की ओर जाओगे तो आपको क्या लिखना है, यहाँ पर लिखना है आपको what, distance, ठीक है, क्लियर है, इस साइड डिस्टेंस, इस साइड टाइम। अब लिखना चालू करें हम टाइम, तो यहाँ लिखा हमने एक मिनट, यहाँ सारी चीज़ें मिनट में होगी, ठीक है, क्या मिनट में, और यहाँ ऊपर लिखे हम तो ऊपर लिख दे रहे आ, मीटर में लिख दे रहे, ठीक है, आ, मिनट नहीं सेकंड लेना है। यहाँ पर नीचे आपको क्या लेना है, यहाँ ले लो सेकंड, ठीक। अब देखो यहाँ मीटर यहाँ सेकंड, मतलब क्या, आपने यहाँ वन लिखा, यहाँ टू लिखा, three four five six seven eight nine ten, ये हमने टेन तक लिख लिया, नाइन एट टू और ये वन। यहाँ से लिखना चालू करेंगे, one two three four nine और ये टेन। अब देखो करना क्या है, हमारी जो डिस्टेंस है, यदि हमने बोला कि हम हर क्या, हम हर एक सेकंड में एक मीटर जा रहे हैं, क्या बोला, इन एवरी सेकंड, हर एक सेकंड में एक मीटर जा रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, आपने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, एक मीटर गए मतलब एक सेकंड लगा, फिर अगले सेकंड में एक मीटर, फिर अगले सेकंड में एक मीटर, फिर अगले सेकंड में एक मीटर, अगले सेकंड एक मीटर, मतलब हर एक सेकंड में एक मीटर जा रहे हैं। तो आपका ग्राफ कैसे बनेगा, देखो आपका जो ग्राफ बनने वाला है ये बनेगा सीधा। कैसा बनेगा, देखा, ये जो आपका ग्राफ है कुछ इस तरीके से बनेगा। अब इसको हम थोड़ा सा देखने की कोशिश करें तो हर एक सेकंड में कितना आप जा रहे हो वो देखो। तो हम यदि देखें तो हर एक सेकंड में, जैसे हम डिस्टेंस की बात करें तो एक मीटर के लिए यहाँ तक दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर, ठीक है, पाँच मीटर हो गया, छः, सात, आठ, नौ, नौ तक ही बना है, ठीक है। तो ये आपकी दूरी हो गई, डिस्टेंस हो गई। अब नेक्स्ट हम यदि बात करें तो किसकी करेंगे, नेक्स्ट हम बात करेंगे टाइम की। तो यहाँ से देखो वन सेकेंड में हम कहाँ तक गए, एक मीटर गए, दूसरे सेकंड में दो मीटर गए, तीसरे सेकंड में तीन मीटर गए, चौथे सेकंड में चार मीटर गए, पाँचवें सेकंड में पाँच मीटर गए। थोड़ा सा गड़बड़ है ग्राफ, यदि ग्राफ पेपर बनाते तो एकदम सही बनता, ठीक है। नेक्स्ट आठ पे आठ मीटर, नौ सेकंड में, अरे नौ सेकंड में नौ मीटर गए। तो ग्राफ कुछ इस तरीके से हमारा बनने वाला है, जो कि हमें क्या दिखा रहा है, देखो अब याद से थोड़ा अच्छे से देखना। ये जो ग्राफ है हमें क्या दिखा रहा है, देखो ये इस पॉइंट पे यदि आप देखोगे तो इस पॉइंट पे जब आप खड़े होगे तो आप देखोगे क्या, यहाँ से जब इस साइड देखोगे तो आपको क्या दिख रहा होगा, नौ मीटर दिख रहा होगा। और यहाँ से जब नीचे की ओर देखोगे तो आपको नाइन सेकेंड में दिख रहा होगा। तो ये इस ग्राफ का ये जो बिंदु है क्या शो करता है कि आप नौ सेकंड में नौ मिनट चले, ठीक है। सेम इस बिंदु की यदि हम बात करें, ये जो हमारा पॉइंट है, ये पॉइंट हमें क्या बता रहा है, ये पॉइंट हमें क्या बता रहा है कि हम कितना चले। इस साइड जब आप देख रहे हो इस साइड, तो आपको दिखा क्या, सेवन, मतलब सेवन मीटर चले आप। इस पॉइंट पे जब आप पहुँच के आपने देखा डिस्टेंस की ओर, तो डिस्टेंस आपको दिखी सेवन मीटर, और यहाँ से जब आपने नीचे की ओर देखा तो आपको दिखा क्या, सेवन सेकेंड। तो ग्राफ इस तरीके से और इसीलिए दिखाया जाता है। यदि आपको सिंपल ये ग्राफ दे दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि कितने सेकंड में आप कितना चले, तो इससे आप बता सकते हो। अब कैसे बताओगे ये देखो, तो हम क्या करेंगे, जो ग्राफ हमारे पास गिवन है, उस ग्राफ की हम बात करने वाले हैं, ठीक है? तो इस ग्राफ में यदि हमने आपसे बोल दिया, क्या बोल दिया कि आप आ, क्या बोला हमने कि आप सेवन सेकेंड्स में कितनी डिस्टेंस पूरी की आपने, कितना डिस्टेंस कितना डिस्टेंस कवर किया बताओ, कितना डिस्टेंस कवर किया दिख रहा है आपको? यहाँ से यदि आप देखोगे तो देखो क्या दिख रहा है, यहाँ से जब आपने चलना स्टार्ट किया तो सेवन सेकंड पे चलो सबसे पहले यहाँ से लेफ्ट से राइट की ओर, तो यहाँ हम पहुँचे सेवन सेकंड पे, पहुँच गए कि नहीं? अब सेकंड सेकंड सेवन सेकंड वाली लाइन पे आपने सीधा फॉलो किया उसको तो ये पहुँच गए। अब इस पॉइंट से जब आपने किस पे डिस्टेंस देखा तो डिस्टेंस आपका आया सेवन। इसका मतलब क्या है, आपने सेवन मीटर कवर किया है किसमें, सेवन सेकेंड में। सेवन सेकेंड में कितना कवर किया है, सेवन सेकेंड में आपने कवर किया है सेवन मीटर, ठीक है। सेवन सेकेंड में कितना कवर किया, सेवन मीटर, ठीक है। तो अब यदि हम आपसे पूछें कि छठवें और सातवें सेकंड के बीच, क्या पूछा हमने, सेवेंथ एंड सिक्स्थ सेकंड के बीच में आपने कितनी डिस्टेंस कवर की, तो अब ये हम कैसे निकालेंगे, तो हमें क्या करना होगा कि जो हमारी डिस्टेंस है कौन सी, कौन सी, पहले तो सिक्स तक जाना पड़ेगा हमें। सबसे पहले हम कहाँ तक जाएँगे, हम जाएँगे कहाँ तक, सिक्स तक जाएँगे। सबसे पहले कहाँ जाएँगे हम, देखो कहाँ तक जाते हैं हम, जीरो से पहले सिक्स तक गए, ये जीरो से हम कहाँ तक गए, जीरो से हम गए सिक्स तक, तो जीरो से सिक्स सेकंड ये रहा। उसके बाद हम गए कितना, जीरो से ही कहाँ तक, सेवन तक निकालना था, तो जीरो से गए सेवन तक। अब आपको दोनों के बीच का डिस्टेंस चाहिए है, तो आपको पता होना चाहिए कि आप कितने सेकंड में कितना चले। तो यहाँ से जब आप देखोगे, क्या देखोगे, यहाँ से जब आप डिस्टेंस देखोगे कहाँ से, जीरो से, तो जीरो से जब आपने चलना स्टार्ट किया और देखा कि छठवें सेकंड पर हमने कितना डिस्टेंस किया कवर, सिक्स सेकंड। देखो यहाँ से जब आप सेवन से स्टार्ट, कहाँ गया सिक्स, ये रहा सिक्स से जब आपने देखा ओ शिट, गलत कर दिया। ये वाला जो होगा कहाँ गया, ये सिक्स होगा, ठीक है, यहाँ पर। तो सिक्स सेकंड में हमने कितना कवर किया, सिक्स कवर किया। सिक्स सेकंड में कितना कवर किया, सिक्स मीटर। उसके बाद हमने सेवेंथ में देखा तो सेवेंथ में हमने कितना कवर किया, सेवन मीटर। तो यहाँ से हम निकालेंगे तो देखो सेवन में हमने कितना कवर किया, सेवन मीटर। तो हम क्या करेंगे, अब दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, सेवेंथ में से हमने सेवन में कितना कवर किया माइनस सिक्स में कितना कवर किया। तो सेवन सेकंड में हमने कितना कवर किया, सेवन मीटर, और सिक्स में हमने सिक्स मीटर, तो बराबर हमारा कितना बचा, वन मीटर। इसका मतलब क्या है, हमने छठवें और सातवें, मतलब क्या, सिर्फ इतना, सिर्फ कितना, सिक्स और सेवन के बीच में, कहाँ गया, कहाँ गया, ये वाला जो आपको दिख रहा है, ये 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 जो गैप दिख रहा है ना, इतने टाइम में, इतने मतलब इतनी दूरी आपने कितने सेकंड में चेक की, एक सेकंड में आपने कंप्लीट की। तो ये था आपका डिस्टेंस टाइम ग्राफ। ठीक, समझ ना आया हो तो बताना, फिर से हम इस वीडियो को बना लेंगे। ठीक, अब नेक्स्ट हम बात करेंगे किसकी, सेकंड जो हमारा ग्राफ था, जो कि क्या था, वेलोसिटी टाइम ग्राफ। सेकंड क्या था, velocity time graph, velocity velocity time graph. तो इसमें हमें टोटल कितने पढ़ने हैं, इसमें हमें टोटल कितने पढ़ने हैं, तीन ग्राफ पढ़ने हैं। एक यूनिफॉर्म मोशन वाला जिसमें कि हमारी वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। सबसे पहले हम कौन सा पढ़ने वाले हैं, यूनिफॉर्म वाला, यूनिफॉर्म मोशन। ठीक है, सबसे पहला कौन सा है हमारा, यूनिफॉर्म मोशन, जिसमें कि आपकी वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है। तो अब देखो इसको, इस ग्राफ को हम थोड़ा सा स्पीड में बनाते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक एक्सिस बनानी है ये, ठीक है, ये हमारी टाइम के लिए है। दूसरी एक्सिस बनानी है, इस पे हमारी क्या रहेगी, वेलोसिटी रहेगी। क्लियर है, इसमें हमारी क्या रहेगी, वेलोसिटी। तो यहाँ हम लिख लेते हैं क्या, velocity, V E L O C I T Y। Velocity को हम वी से भी लिख सकते हैं शॉर्ट में। और यहाँ हम लेंगे क्या, टाइम, क्या लेंगे, टाइम, और टाइम को हम टी से लिख सकते हैं इन शॉर्ट। ठीक है, शॉर्ट में टाइम हमेशा हमारा किसमें रहेगा, सेकंड्स में रहेगा। और वेलोसिटी हम ले ले रहे किसमें, मीटर पर सेकंड में ले ले रहे, किसमें ले ले रहे, मीटर पर सेकंड। चलो अब बात करते हैं हम किसकी, यूनिफॉर्म MOTION में वेलोसिटी की। तो हमने आपको बताया था कि जो वेलोसिटी है वो क्या होगी, चेंज नहीं होगी। आप यदि 60 की स्पीड से चला रहे हैं तो 60 की स्पीड से ही आपकी बाइक या कार जो कुछ भी आप चला रहे हो वो सेम स्पीड से चलेगी। तो हमने क्या किया, यहाँ वही 1 second, 2 second, 3, 4, 5, 6, 7, 7 तक ले लिया मान लो, ठीक है, 6, 5, 4। यहाँ से हमने डिस्टेंस ली मीटर में, 1 मीटर, सॉरी, अ, मीटर नहीं लेना है, यहाँ पर हमें स्पीड लेनी है। क्या लेनी है, स्पीड। तो स्पीड हम 1 2 में नहीं ले रहे, हम ले रहे हैं 10 किलोमीटर पर आवर में, ठीक है। फिर 20, 30, 40, 50, 60, हमारी बाइक की स्पीड ऐसे ही बढ़ती है ना, 10, 20, 30, 40, 50, 55। अब हम बात करेंगे हमारे ग्राफ की। किसकी बात करेंगे हम, अब हम बात करेंगे हमारे ग्राफ की। तो अब ये सोचो कि हमें जो ग्राफ बनाना है वो उसमें हमारी स्पीड तो नहीं बदल रही, अच्छे से पता है हमें, पता है ना। जैसे हमने माना हमारी जो हम बाइक चला रहे हैं वो हमारी 640 पे हमने स्टार्ट की थी। कितने पे स्टार्ट की थी, 40 पे। तो यूनिफॉर्म MOTION में है तो उसकी स्पीड बदलेगी क्या, बिल्कुल नहीं बदलेगी। और जब स्पीड नहीं बदलेगी तो उसकी जो ग्राफ बनेगा, लाइन बनेगी एकदम सिंपल सीधी होगी कि नहीं होगी। यदि नहीं आया समझ में तो देखो कैसे सीधी होगी। हमने क्या बोला, एक सेकंड पे, पहले सेकंड पे हमने देखा तो उसकी स्पीड जो थी वही रही कि नहीं रही, उसकी स्पीड बदलेगी क्या, बिल्कुल नहीं बदलेगी। देखो 1 सेकंड पे हमने देखा उसकी स्पीड 40 थी, 2 सेकंड पे देखा हमने स्पीड 40 थी, 3 पे देखा 40 थी, 4 सेकंड पे देखा 40 थी, 5 पे देखा 40 थी, 6 पे देखा अब भी 40 है, और 7 सेक-, अ, सेकंड पे देखा तब भी 40 है। तो इससे हमें क्या देखने मिला कि हमारी जो स्पीड है, स्पीड है या वेलोसिटी है, क्या है, वेलोसिटी, वेलोसिटी जो है चेंज, चेंज हो रही है क्या, नहीं हो रही है। वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही है, इसका मतलब हमारा जो ग्राफ है हर एक समय पर एक ही वैल्यू दे रहा है कि नहीं। पहले सेकंड पे हमें 40 बता रहा है, दूसरे सेकंड पे भी 40 बता रहा है, तीसरे सेकंड पे भी 40 आ रही है, चौथे पर भी। तो ये जो हमारा ग्राफ है कौन सा है, यूनिफॉर्म MOTION का है, जिसमें कि हमारी वेलोसिटी चेंज नहीं होती है। तो ये हमारा हो गया क्या, velocity time graph of uniform MOTION। Clear है, समझ आया। नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, वेलोसिटी टाइम ग्राफ में यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन।
Uniform acceleration, uniform acceleration. अब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब सबसे पहले हम देख लेते हैं। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब क्या होगा, ठीक है। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब ये है, थोड़ा सा आप सोचो, इमेजिन करो कि आप बाइक पे जा रहे हो, ठीक है, और बाइक की जो स्पीड है बढ़ती जा रही है, स्पीड क्या है, बढ़ती जा रही है, कम नहीं हो रही, बढ़ती जा रही है। तो स्पीड जो बढ़ रही है वो क्या है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। इसकी जगह आपने और ये देखो, क्या हम ट्रेन का एग्जांपल ले सकते हैं, किसका, ट्रेन का। तो ट्रेन में यदि आप कभी बैठे हो तो ट्रेन में जब भी हम बैठते हैं और गाड़ी जो हमारी ट्रेन है स्टार्ट करती है चलना, क्या करती है, स्टार्ट करती है, स्टेशन से जैसे ही निकलती है, अब क्या होगा, उसकी स्पीड धीरे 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 बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी। अभी स्पीड ये थी, अब स्पीड धीरे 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 बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो ये स्पीड जो बढ़ी कंटिन्यू, मान लो 10 से स्टार्ट हुई, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ऐसे 90 तक स्पीड पहुँच गई जीरो से। वो कंटिन्यू बढ़ी है, हर एक सेकंड में स्पीड बढ़ती गई, बढ़ती गई। तो ये क्या है, हमारा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, है कि नहीं है। ये हमारा क्या है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, जो कि हमेशा पॉजिटिव है। पॉजिटिव है कि नहीं है, प्लस में है कि नहीं है, क्योंकि स्पीड बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, घट नहीं रही है, बढ़ रही है, इसीलिए इसका जो एक्सेलरेशन होता है ये पॉजिटिव होता है। अब हम बनाने वाले हैं क्या, ग्राफ। अब देखो ग्राफ बनाने वाले हैं। ग्राफ कैसे बनेगा, सेम जैसे अभी तक हमने दो एक्सिस बनाए, एक पर हमने टाइम लिया, एक पर अभी हमने वेलोसिटी ली थी। अब हमें क्या करना है, एक पर टाइम लेना है, एक पर क्या लेना है, टाइम लेना है, और दूसरे पर हमें लेना है क्या, एक्सेलरेशन। तो ये फर्स्ट हमारी बन गई। फर्स्ट हमें क्या, क्या बनाना है, पहले नंबर हमें बनाना है ये, क्या बना ये, टाइम के लिए हमारा लाइन बनी, और ये लाइन बनी हमारी किसकी, एक्सेलरेशन के लिए। क्लियर है। अब देखो एक जगह हमें क्या लेना है, यहाँ लेना है टाइम, सेकंड्स में ही ले ले रहे हैं, और यहाँ लेना है एक्सेलरेशन। क्या लेना है, एक्सेलरेशन।
यहाँ लेना है एक्सेलरेशन, जिसे हम किससे शो करते हैं? ए से शो करते हैं। और एक्सेलरेशन जो हम लेंगे किसमें लेंगे? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। याद है कि नहीं है? एक्सेलरेशन की जो यूनिट थी, एक्सेलरेशन की जो यूनिट थी मीटर पर सेकेंड्स में थी। क्लियर है? अब देखो, अब हम आगे बढ़ते हैं और एक्सेलरेशन को हम किससे शो करते हैं पता है? एक्सेलरेशन को हम शो करते हैं किससे? ए से। किससे? ए से। अब देखो हमने क्या किया, पहला सेकंड, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा, सातवां, आठवां, ये क्या है? सेकंड है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। अब यदि आपको यदि याद आ रहा हो तो छोटे में हम एक ग्राफ पेपर यूज करते थे, जो मैथ्स की हमारी कॉपी रहती थी उस पे बॉक्स बॉक्स बने रहते हैं। तो रियल में भी हमारा जो ग्राफ पेपर होता है वही होता है, ठीक है। रियल में जो हमारा मैथ्स का होता है वो क्या होता है? ग्राफ ही होता है, उस पर हमें ग्राफ बनाने होते हैं रियल में, ठीक है। तो उस पर हम सवाल वगैरह किया करते थे। अब देखो एक्सेलरेशन का क्या मतलब हुआ। एक्सेलरेशन का मतलब क्या है? हर सेकंड में कितनी स्पीड बढ़ रही है। क्या बोला हमने? हर सेकंड में कितनी स्पीड बढ़ रही है। तो हमने बोला हर एक सेकंड में हमारी स्पीड एक बढ़ रही है। पहले सेकंड में एक थी, दूसरे सेकंड में दो थी, तीसरे सेकंड में तीन स्पीड हुई, या वन टू थ्री ना लेके हम यहाँ पर ले ले रहे क्या, वन टू टेन ट्वेंटी ले रहे हैं, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी और ये सिक्सटी। तो अब थोड़ा सोचो कि पहले सेकंड में हमारी स्पीड जो थी स्टार्टिंग में देखो जीरो था, तो जीरो सेकंड में हमारी जो स्पीड थी वो जीरो थी, ओके। अब नेक्स्ट हम बात करें तो पहले सेकंड में हमारी स्पीड कितनी हो गई? टेन हो गई, ठीक है। दूसरे सेकंड में हमारी जो स्पीड है कितनी हो गई? दूसरे सेकंड में हमारी जो स्पीड है कितनी हो गई? ट्वेंटी हो गई। तीसरे सेकंड में हमारी जो स्पीड है कितनी हो गई? थर्टी हो गई। चौथे सेकंड में हमारी जो स्पीड है फोर्टी हो गई। पांचवें सेकंड में हमारी जो स्पीड है फिफ्टी हो गई। छठवें सेकंड में हमारी स्पीड सिक्सटी हो गई। तो देखो आपको एक ग्राफ बनता हुआ दिख रहा है कि नहीं? यहाँ से अब आप एक ग्राफ देखो, दिख रहा हो यदि तो, तो ये जो ग्राफ बनता हुआ दिख रहा है ये है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। किसका? यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। देखो ये सारे पॉइंट्स को हमने मिला दिया, सारे पॉइंट्स को जैसे ही हमने मिलाया तो हमें एक ग्राफ मिला। अब ये जो ग्राफ है ये ग्राफ देख के आप पहचान सकते हो। क्या पहचान सकते हो?
कि ये जो ग्राफ है, या आपको यदि ग्राफ अकेला दे दिया जाए कि ये जो ग्राफ इस टाइप से बन रहा है तो बताओ एक्सेलरेशन क्या है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, मतलब स्पीड बढ़ रही है या घट रही है। तो ये देख के हम बता सकते हैं, जब भी ग्राफ हमारा ऐसा ऊपर की ओर जा रहा है तो इससे हम बता सकते हैं कि हमारी जो वेलोसिटी है, क्या है, वेलोसिटी है कंटिन्यू इंक्रीज कर रही है। क्या कर रही है? कंटिन्यू इंक्रीज कर रही है, मतलब बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। देखो यहाँ पर पहले सेकंड पे हमारी 10 थी, दूसरे सेकंड पे 20 थी, तीसरे सेकंड पे, थर्ड सेकंड में कितनी थी, 30 थी, फोर्थ सेकंड में कितनी थी, 40, फिफ्थ सेकंड में 50, सिक्स सेकंड में 60। तो देखो पांचवें सेकंड में यदि आपसे पूछ लिया जाए कि अब आपकी जो स्पीड है सिक्स सेकंड में कितनी थी, क्वेश्चन क्या है हमारे पास, क्वेश्चन है कि जो स्पीड है आपकी, वेलोसिटी है, वेलोसिटी इन फिफ्थ सेकंड, क्या पूछा हमने, वेलोसिटी इन फिफ्थ सेकंड बताना है आपको। तो फिफ्थ सेकंड में आपको वेलोसिटी क्या दिख रही है, देखो दिख रहा है, तो फिफ्थ सेकंड में वेलोसिटी देख के बताओ कितनी आ रही है, दिखी फिफ्थ सेकंड में वेलोसिटी दिखी, ये रहा फिफ्थ सेकंड। और फिफ्थ सेकंड में जब आप देखोगे तो हमें वेलोसिटी दिख रही है क्या, ये गए, ये गए, ये गए, ये गए, ये पहुँचे हम। तो आपको दिख रहा होगा कि फिफ्थ सेकंड में आपको वेलोसिटी क्या दिख रही है, देखो अच्छे से, फिफ्थ सेकंड में जब आप वेलोसिटी देखोगे तो आपको यहाँ से दिखेगा ये वाली, तो आपको फिफ्थ सेकंड में वेलोसिटी क्या दिखी, फिफ्थ सेकंड में हमें वेलोसिटी दिखी 50, कितनी दिखी, 50 दिखी। इसका मतलब क्या है कि पांचवें सेकंड में, फिफ्थ सेकंड में वेलोसिटी कितनी है, 50 मीटर पर सेकंड। आया कि नहीं आया? तो इसका आंसर क्या हुआ, 50 मीटर पर सेकंड। मतलब फिफ्थ सेकंड में हमारी जो गाड़ी की स्पीड हो गई वो एक सेकंड में 50 मीटर जाएगी। क्लियर है? अब एक क्वेश्चन आपके लिए है, क्वेश्चन है what is the velocity in 4 seconds. क्या बोला हमने, इन 4 सेकेंड।